सवाल नंबर एक, होम्योपैथी के जन्मदाता निम्न में से कौन थे? आपके ऑप्शन है A Domagk, B Hahnemann, C Waksman, D Louis. आपका जवाब है बी हैनीमैन। सवाल नंबर दो, कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? आपके ऑप्शन है ए कांगो नदी, बी अमेजन नदी, सी नाइजर नदी, डी नील नदी। आपका जवाब है ए कांगो नदी। सवाल नंबर तीन, तमिलों के सबसे प्राचीन देवता कौन थे? आपके ऑप्शन है A Murugan, B Shiv, C Vishnu, D Mariamma Devi. आपका जवाब है ए मुरुगन। सवाल नंबर चार, भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? आपके ऑप्शन है A Krishna, B Narmada, C Beas, D Luni. आपका जवाब है डी लूनी। सवाल नंबर पाँच, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? आपके ऑप्शन है ए चीता, बी बाघ, सी तेंदुआ, डी सिंह। आपका जवाब है बी बाघ। सवाल नंबर छह, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं? आपके ऑप्शन है ए चार, बी तीन, सी दो, डी पाँच।
आपका जवाब है बी तीन। सवाल नंबर सात, आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रमों की शुरुआत किससे होती है? आपके ऑप्शन है ए राष्ट्रगान, बी राष्ट्रगीत, सी संतूर वादन, डी फिल्मी धुन। आपका जवाब है बी राष्ट्रगीत। सवाल नंबर आठ, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग क्या है? आपके ऑप्शन है ए गहरा नीला, बी काला, सी हरा, डी समुद्री नीला। आपका जवाब है ए गहरा नीला। सवाल नंबर नौ, राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तिलियां होती है? आपके ऑप्शन है ए बीस, बी चौबीस, सी तेईस, डी बाईस। आपका जवाब है बी चौबीस। सवाल नंबर दस, दिल्ली चलो नारा किसने दिया? आपके ऑप्शन है A Bhagat Singh, B Jawaharlal Nehru, C Subhash Chandra Bose, D Mahatma Gandhi. आपका जवाब है सी सुभाष चंद्र बोस। सवाल नंबर ग्यारह, मरो नहीं मारो का नारा किसने दिया था? आपके ऑप्शन है A Mahatma Gandhi, B Lal Bahadur Shastri, C Bhagat Singh, D Subhash Chandra Bose. आपका जवाब है बी लाल बहादुर शास्त्री। सवाल नंबर बारह, आराम हराम है का नारा किसने दिया था? आपके ऑप्शन है A Mahatma Gandhi, B Pandit Jawaharlal Nehru, C Lal Bahadur Shastri, D Indira Gandhi.
आपका जवाब है बी पंडित जवाहरलाल नेहरू। सवाल नंबर तेरह, भारत ने हॉकी के खेल में अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण किस वर्ष जीता था? आपके ऑप्शन है ए 1960 में, बी उन्नीस सौ बावन में, सी 1948 में, डी 1956 में। आपका सही जवाब है सी 1948 में। सवाल नंबर चौदह, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? आपके ऑप्शन है ए एक हजार तीन सौ पचास ग्राम, बी एक हजार दो सौ तीस ग्राम, सी एक हजार एक सौ ग्राम, डी एक हजार पाँच सौ ग्राम। आपका जवाब है ए एक हजार तीन सौ पचास ग्राम। सवाल नंबर पंद्रह, एक रुपया के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? आपके ऑप्शन है ए वित्त सचिव, बी प्रधानमंत्री, सी राष्ट्रपति, डी किसी का नहीं। आपका जवाब है ए वित्त सचिव।
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you.